हाँ जी, हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है भाई सबके? हम्म, बढ़िया एकदम। पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हो? हाँ, good morning, good morning, good morning everyone, good morning Anushka. हाँ जी, तो चलिए एक बार फिर आप सब लोगों का class Unacademy class 11 12th YouTube channel पे वेलकम करता हूँ। Myself Rahul Dudi, your chemistry educator. और आज का जो lecture है उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही छोटा सा बट एक बहुत ही आसान और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है biomolecules. ठीक है, good morning, good morning Jiten, Aman, Anjali, Gujjar, hello Ankit, Tejashwi, Gungun, Nishant, good morning Ashish, Ritesh, Shivam. हाँ जी, good morning Prince, good morning, good morning. How many lectures for biomolecules? Only 2 lectures, है ना। 2 lecture में हम लोग बायोमोलिक्यूल को खत्म कर देंगे। 2 lecture का ये टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है और इसमें बहुत सारा पोर्शन सिलेबस से रिमूव भी हो गया है, है ना। तो वो भी मैं आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपके हटे हैं, ठीक है। हाँ, एक चीज मैं और बोल दूं यार, ये जो अपना NCERT line by line revision series है, इसमें ये चैप्टर नंबर 5 है, है ना। इससे पहले organic chemistry के शुरू के चारों चैप्टर हम लोग खत्म कर चुके हैं, ठीक। तो अगर आप लोगों ने वो, वो वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं, अगर आपको ncert की लाइन बाय लाइन रिवाइज करना है तो आप मेरे पुराने वीडियोस भी जरूर देखें। इसी वीडियो के आपको प्रीवियस जो, जो प्लेलिस्ट वाला ऑप्शन आता है उसमें NCERT line by line revision series से आप ढूंढिए, आपको पुराने वाले सारे वीडियो lecture मिल जाएंगे। Hello Ayush, hello Riya, good morning भाई, गुड मॉर्निंग। चलो मैं अब स्टार्ट करता हूं ना, बिना कोई टाइम वेस्ट किए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। Myself Rahul Dudi, I did my BTech from NIT Jaipur, founder and director of Sankhyan Educational Institute Delhi, और पिछले 7 साल से मैं स्टूडेंट्स को IIT JEE NEET जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए मैं ट्रेन कर रहा हूँ। हाँ, और थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को इस बीच मैंने ट्रेन किया। वीडियो को लाइक कर दो फटाफट, मैं तब तक इंट्रोडक्शन की बात करता हूं। अगर आपकी कोई यार दोस्त हैं, अगर आपका कोई ग्रुप है तो उसमें फटाफट से इस, इस, अ, जो वीडियो है इसका लिंक भी जरूर शेयर कर दो, ठीक है। हाँ जी, रिवीजन सीरीज चल रहा है अपना, एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है Unacademy class 11 12th, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप Unacademy सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन में क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, है ना। Unacademy सब्सक्रिप्शन के कुछ बेनिफिट आपके सामने लिखे हैं। डेली इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस, जो भी आपके डाउट्स हैं आप अपने यहाँ कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हो, लाइव क्वेश्चन पोल्स और क्विजेस में पार्टिसिपेट कर सकते हो, है ना। बहुत सारी टेस्ट सीरीज आपको Unacademy प्लेटफॉर्म पे प्रोवाइड होती है और सारी टेस्ट सीरीज का डिटेल एनालिसिस भी आपको मिल जाता है। Live doubt clearing session Unacademy पे हर चौथा सेशन एक डाउट सेशन होता है। हाय सर, Unacademy प्लस पे 12th का बैच लेते हो? नहीं, 12th का बैच नहीं अभी मेरे पास, नेक्स्ट, अ, अप्रैल से स्टार्ट करूंगा मैं 12th का बैच, अभी मेरे पास इलेवेंथ का बैच है, ठीक है। इलेवेंथ में अगर आपको कोई टॉपिक पढ़ना हो आप वो देख सकते हो। हाँ जी, अगर आप Unacademy के साथ जुड़ना चाहते हो, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आपको क्या करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करो, अपना गोल चूज कीजिए CBSE class 12th, और मेन्यू बटन में जाके प्लस पे ऑप्शन पे क्लिक कर दो। एक विंडो खुलेगा जिसमें इस तरफ मंथ लिखे होंगे और ये प्राइजेस लिखी होंगी, ठीक है। 3 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन मैं आपके लिए बोलूंगा इस समय बेनिफिशियल है। पे करने से पहले आपको कोड यूज करना है मेरा, और कोड आपके सामने लिखा हुआ है आर डी टेन, ठीक है। अच्छा, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस भी आपके सामने है, कोड यहां पर भी मेरा लगा सकते हो आर डी टेन। कॉम्बो सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस भी आपके सामने यहां लिखे हैं, ठीक है। अगर आप Unacademy पे पहली बार जाओगे, ठीक है, अगर आप Unacademy पे पहली बार जाओगे तो वहां आप चेक करोगे कि Unacademy पे बहुत सारा फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है। अगर आप वो फ्री कंटेंट एक्सेस करना चाहते हो तो आपको एक कोड डालना पड़ेगा, कोड आपके सामने है आर डी टेन, ठीक। अच्छा, एक और बढ़िया चीज बताता हूं, एक और बढ़िया चीज बताता हूं। हेलो मान्या, गुड मॉर्निंग। लास्ट के दो चैप्टर नहीं आएगा? नहीं जी, लास्ट के दो चैप्टर इस बार सिलेबस रिडक्शन से हटा दिए गए है ना, तो सिलेबस से हट गए, वो चैप्टर हम लोग नहीं पढ़ने वाले। Unacademy ask a doubt feature क्या होता है? मान लो आप पढ़ाई कर रहे हो, कोई भी क्वेश्चन आपको क्लियर नहीं है, कोई डाउट आ गया किसी क्वेश्चन में, तो फटाफट से Unacademy पे आप आओ, आस्क ए डाउट फीचर पे क्लिक करो, उस क्वेश्चन की फोटो लिखो, क्लिक करो और उसमें पर्टिकुलर क्वेश्चन को क्रॉप कर लो, ठीक है ना, और फिर उसके बाद अपना सब्जेक्ट चूज करके उसको भेज दो। एक और बढ़िया चीज बताता हूं, can also use code S P Dudi. हाँ जी, एस पी डूडी भी आप यूज कर सकते हो। एक और चीज बताता हूं, एक बढ़िया चीज, अगर आप Unacademy पे आस्क ए डाउट फीचर का यूज करते हुए 10 क्वेश्चंस पूछते हो, है ना, आस्क ए डाउट फीचर में अगर आप 10 क्वेश्चन पूछते हो तो Unacademy आपको 15 डेज का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है, है ना। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, दोनों काम हो जाएंगे आपके, डाउट भी क्लियर हो जाएंगे और आपका, अ, जो 15 दिन का सब्सक्रिप्शन है वो भी बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। ध्यान देना है, जब भी आप पहली बार Unacademy ऐप डाउनलोड करोगे, आस्क ए डाउट फीचर का यूज करोगे, तो वहां से आपसे कोड पूछेगा। मैं चाहता हूं आप मेरा कोड लगाएं आर डी टेन, ठीक है। तो ये सारी कहानी भाई लोगों हमने बात कर ली Unacademy सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड। अब हम लोग अपने टॉपिक को स्टार्ट करेंगे और टॉपिक है आज का अपना biomolecules, है ना। एक तरह से organic chemistry का ही टॉपिक है, इसमें बहुत सारी रिएक्शंस आप देखोगे organic chemistry की ही आपको मिलने वाली है। तो फटाफट एक बार मुझे थम्स अप करके बताओ, क्या सारे लोग तैयार हो पढ़ने के लिए? हाँ जी, स्टार्ट किया जाए फिर टॉपिक। हम्म, फटाफट बताओ, देखें, बोलिए जरा, स्टार्ट करें। यस, हाँ जी, स्टार्ट किया जाए, फटाफट बोलो जरा। आप हाँ ना बोलोगे तभी स्टार्ट करेंगे भाई। हम्म, यस, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलो फिर हाँ सुनो जरा, हाँ, अरे ये बायो थोड़ी ना है, अरे ये तो केमिस्ट्री है यार। बायोमोलिक्यूल केमिस्ट्री और बायोलॉजी में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, है ना, एक जैसा ही नहीं है, ठीक है। हाँ चलो पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं, है ना। देखो बायोमोलिक्यूल जो चैप्टर है ना, इसमें हमें कुछ दो तीन चीजें पढ़नी है। सबसे जो पहली और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में है ना, वो है कार्बोहाइड्रेट्स। सबसे पहली चीज जो हमें इस चैप्टर में पढ़नी है और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। और दूसरी, जो दूसरी चीज हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो रहेगा अपना प्रोटीन्स। ये दो मेजर चीज है जो आपके इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो विटामिन वाला पोर्शन है वो सिलेबस से हटा दिया गया है, और जो, आ, आपका एंजाइम वाला पोर्शन है वो भी सिलेबस से हट गया है, ठीक है। फिजिकल और इनऑर्गेनिक अभी नहीं करवाया, नहीं अभी नहीं करवाया फिजिकल इनऑर्गेनिक। जैसे ही ये बायोमोलिक्यूल खत्म होगा इसके बाद मैं फिजिकल केमिस्ट्री स्टार्ट करूंगा। गुड मॉर्निंग आशीष। एग्जाम के लिए एमटीजी ठीक है, आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस वहां से कर सकते हो, एमटीजी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा देखो, सबसे पहली चीज आपके दिमाग में यह आएगा कि सर कार्बोहाइड्रेट होता क्या है, है ना। तो एक छोटी सी डेफिनेशन इसने कार्बोहाइड्रेट की लिखी है। कार्बोहाइड्रेट को समझाने की कोशिश कर रहा है कि what are carbohydrates. देखो क्या लिखता है ये, ये लिखता है कि जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं are primarily produced by plants and form a very large group of naturally occurring organic compounds, है ना। और कुछ इंपॉर्टेंट कार्बोहाइड्रेट के नाम भी आपने सुने होंगे, cane sugar, glucose, starch, maltose, ऐसे खूब सारे। फिर किसी ने पूछा अच्छा ये जो कार्बोहाइड्रेट है भाई कोई फॉर्मूला तो होता होगा कार्बोहाइड्रेट का, यस कोई फॉर्मूला होता होगा। तो ये लिखता है कि most of them have a general formula C X H two O Y. क्या लिखा है कि जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उनका जनरली जो फॉर्मूला होता है वो C X H two O Y होते हैं। देखो ये हाइड्रेट्स हैं, क्या है हाइड्रेट्स, वाटर है ना, these are hydrates. और हाइड्रेट्स किसके, were considered as hydrates of carbon. Carbon का हाइड्रेट, हाइड्रेट मतलब वाटर, तो कार्बन के हाइड्रेट हैं, इसके फॉर्मूले से हमें ऐसा लग रहा है, इसी वजह से इनका नाम क्या दिया गया, इनका नाम क्या पड़ा, कार्बोहाइड्रेट। ऑलराइट, इसका नाम पड़ गया carbohydrate because they are considered as the hydrates of carbon. अच्छा, फिर किसी ने पूछा कि क्या C X H two O Y, क्या इस फॉर्मूले में अगर कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड फिट हो रहा है, हाँ, क्या इस फॉर्मूले में जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड फिट हो रहा है क्या सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट कंसीडर करोगे क्या? तो फिर ये कहता है नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर कोई इस फॉर्मूले में फिट ना हो रहा हो तो कार्बोहाइड्रेट नहीं है। इसने एक एग्जाम्पल दिया है ना, इसने एक एग्जाम्पल दिया कि जैसे देखो glucose C six H twelve O six होता है ना ग्लूकोज, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, देखो ये लिखा हुआ C six H two O six, इस फॉर्मूले में फिट बैठ रहा है, है ना, इस फॉर्मूले में फिट बैठ रहा है, इसका मतलब ये एक कार्बोहाइड्रेट होगा। बट आगे लिखता है all the compounds which fit into this formula may not be classified as carbohydrate. यही चीज मैं आपसे बोल रहा था। कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं, कुछ कार्बोहाइड्रेट्स ऐसे होते हैं जिनका formula C x H two O Y नहीं होता, but still they are carbohydrates. और कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जिनका formula C x H two O Y होता है, but they are not considered as carbohydrate, है ना। जैसे एग्जांपल भी दिया, देखो ये लिखता है कि जो एसिटिक एसिड होता है, एसिटिक एसिड इस फॉर्मूले में फिट बैठता है, पर यार ये तो एसिड है ना, कार्बोहाइड्रेट थोड़ी ना हुआ, तो इस फॉर्मूले में फिट बैठ रहा है तब भी ये, अ, कार्बोहाइड्रेट नहीं है। और एक और एग्जाम्पल लिखता है कि एक होता है रेमनोज, है ना, वो कार्बोहाइड्रेट है, वो इस फॉर्मूले में फिट नहीं बैठता। ऑलराइट, एक्स और वाई सेम नंबर हो सकता है, आ, सेम हो भी सकता है और नहीं भी, it doesn't, ऐसा कोई रूल नहीं है कि सेम होना चाहिए, सेम भी हो सकता है और अलग-अलग भी हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बट कहने का मतलब यह है कि कार्बोहाइड्रेट को बताने का ये वाला तरीका सही नहीं है, है ना। कार्बोहाइड्रेट्स को क्लासिफाई करने का, बताने का तरीका ये वाला सही नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कंपाउंड्स ऐसे हैं जिनका फॉर्मूला ये होता है बट वो कार्बोहाइड्रेट नहीं होते, और कुछ कंपाउंड्स ऐसे भी हैं जिनका ये फॉर्मूला नहीं होता बट फिर भी वो कार्बोहाइड्रेट होते हैं। बोलो ये वाला टॉपिक समझ आया यहां तक? यस। ये जो फॉर्मूला था ना, ये फॉर्मूला ऑब्जर्वेशन से निकाला गया है। ये कहा गया कि मोस्ट ऑफ the जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो इस फॉर्मूले में फिट बैठते हैं, बट हमेशा इसको आप जनरलाइज नहीं कर सकते। ठीक है, यहां तक समझ आ रहा है मेरी बात सबको? एक बार बोलो जरा, क्लियर है क्या यहां तक बात मेरी? हाँ जी, यस, हाँ। अब आपका जो अगला क्वेश्चन होगा, अगला क्वेश्चन जो आपका होगा वो ये होगा कि साहब अच्छे एक चीज बताओ, फिर हम कार्बोहाइड्रेट को कैसे क्लासिफाई करें, कार्बोहाइड्रेट को कैसे डिफाइन करें कि कार्बोहाइड्रेट्स होते क्या हैं। तो नीचे इसकी, नीचे इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है, और जो अच्छी वाली डेफिनेशन है कार्बोहाइड्रेट की, वो ध्यान देना है। देखो जरा, ये लिखी हुई है ना, इसको अंडरलाइन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। ये रहा, chemically the carbohydrates may be defined as optically active. Yes, हाँ जी। अरे ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब समझते हो क्या आप? कौन बताएगा ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या हुआ? हाँ जी, ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या हुआ? सर आप क्वेश्चंस कब कराने वाले हो? क्वेश्चन भी करवा देंगे यार, एक बार थोड़ी थ्योरी पढ़ें, क्वेश्चन करवा देंगे, क्वेश्चन करवा देंगे। सर रिप्लाई करो ना। अरे किसका रिप्लाई करना भाई, क्वेश्चन तो पूछो। अब एक्चुअली ना बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं तो फिर आप देख नहीं पाते हो ना सारे क्वेश्चन। ऑप्टिकली एक्टिव क्या होते हैं कौन बताएगा? <clears throat> Hmm, halo alkanes and halo arenes chapter में मैं पढ़ा चुका हूं, हेलो एल्केन्स और हेलो अरीन्स चैप्टर में मैं पढ़ा चुका हूं। Which divert plane polarise light, optical change. अच्छा, और कोई? डाइवर्ट कहना ज्यादा सही नहीं है सर, स्ट्रक्चर बटरफ्लाई जैसा हो। अच्छा <laughs> बटरफ्लाई जैसा हो। हम्म, कोई और? हाँ, कोऑर्डिनेट कंपाउंड करेंगे, बना के देखिए ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। अच्छा देखो मैं बताता हूं ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड क्या होता है। इसको डिफाइन आप ऐसे कर सकते हो कि ऐसे कंपाउंड्स जो प्लेन पोलराइज लाइट को किसी एंगल से रोटेट करवा दे। किसी ने बोला डिफ्लेक्ट करवा दे, है ना, तो डिफ्लेक्ट की बजाय आप बोलो रोटेट करवा दे। हाँ, ऐसे कंपाउंड्स, ऐसे कंपाउंड्स जो प्लेन पोलराइज लाइट को किसी एंगल से रोटेट करवा दे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी रोटेट करवा सकते हैं और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी रोटेट करवा सकते हैं, है ना। प्लेन पोलराइज लाइट क्या होती है? प्लेन पोलराइज लाइट मतलब ऐसी लाइट जिसके वाइब्रेशन सिर्फ एक ही प्लेन में हो, है ना, इसी को प्लेन पोलराइज लाइट कहते हो ना यार दादा, ये तो फिजिक्स में पढ़ते हो आप, क्यों जी? यही होती है प्लेन पोलराइज लाइट। और प्लेन पोलराइज लाइट अगर किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के सॉल्यूशन से पास करवाओ आप, है ना, और अगर यह आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड इस प्लेन पोलराइज लाइट को किसी एंगल से रोटेट करवा दे, जैसे यहां पर देखो थीटा एंगल से इसने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा दिया, ठीक है। ऐसा भी हो सकता था कि ये थीटा एंगल से प्लेन पोलराइज लाइट को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी रोटेट करवा सकता था। तो अगर कोई प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करवा पा रहा है, that means this particular organic compound is optically active. अब इसके पीछे और भी कहानी होती थी, कायरल कार्बन, कायरल सेंटर, वो सारी चीजें मैं चैप्टर नंबर वन में पढ़ा चुका हूं, हेलो एल्केन्स एंड हेलो अरीन्स में, वहां से जाके आप देख सकते हो। अच्छा, मान लो अगर कोई organic compound plane polarise light को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा दे तो उसको कौन सा, कौन सा कंपाउंड बोला जाएगा? हाँ, अगर कोई organic compound plane polarise light को, क्योंकि इस चैप्टर में काम आएगी ये सारी चीजें, अगर थीटा एंगल से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवाना ना, तो इसको आप डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहते हो कि लीवो रोटेटरी कहते हो? बताओ जरा, इसको आप डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहोगे कि लीवो रोटेटरी कहोगे? हाँ जी, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, बहुत ही बढ़िया, very good. Plane polarise light को जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवाता है उसको कहा जाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी। अरे बहुत ही बढ़िया, इसको स्मॉल डी से भी दिखाया जाता है और प्लस के साइन से भी दिखाया जाता है। तो रिप्रेजेंटेशन का तरीका ये होता है। Very good. Hello Pawan, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। हाँ, एक चीज और देखो, अगर प्लेन पोलराइज लाइट को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवाया है तो इसको क्या बोला जाता है? This is known as लीवोरोटेटरी। क्या कहते हो? लीवोरोटेटरी। उसको दिखाने का तरीका एल भी लिखा जाता है और इसको माइनस साइन से भी दिखाया जाता है। ठीक है, आप सबको मेरी बात समझ आ रही है। ऑलराइट, तो optically active compound plane polarise light को क्लॉकवाइज में भी घुमा सकता है, एंटी क्लॉकवाइज में भी घुमा सकता है। क्लॉकवाइज में घुमाएगा तो डेक्स्ट्रोरोटेटरी, एंटी क्लॉकवाइज में घुमाएगा तो लीवोरोटेटरी। ऑलराइट, समझ आ रही है यहां तक बात? अच्छा अच्छा, तो आगे लिखता है, अगली वाली स्टेटमेंट देखो जरा, लिखता है chemically the carbohydrates may be defined as optically active, ये मैं समझा चुका हूं, है ना। आगे लिखता है पॉलीहाइड्रोक्सी, अरे कहां जा रहा है, आगे लिखता है पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या फिर कीटोन, क्या मतलब हुआ इसका? पॉलीहाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी कौन से ग्रुप को कहते हो? हाइड्रोक्सी बोला जाता है OH ग्रुप को, है ना। तो एल्डिहाइड और कीटोन होना चाहिए उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में, और साथ-साथ पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब बहुत सारे OH ग्रुप भी लगे होने चाहिए, है ना। तो अब ये उसकी पूरी डेफिनेशन बन गई कि chemically the carbohydrates may be defined as optically active polyhydroxy aldehyde और कीटोन और the compounds which produce such unit on hydrolysis. तो ये जिसपे मैंने, जिसपे मैंने अंडरलाइन किया है ना, ये वाली इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, ये वाला इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो आपको ध्यान में रखना है। और कार्बोहाइड्रेट को डिफाइन करने का जो सबसे बिल्कुल प्रिसाइज लाइन है वो ये वाली है। बताओ, हाँ जी, बात समझ आ गई आपको, है ना। पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन होगा, पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब तीन या तीन चार OH ग्रुप लगे होंगे और उसमें फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड या कीटोन होगा, या फिर इनका हाइड्रोलिसिस करवाओगे ना तो ये वाली यूनिट्स आपको मिलने वाली है। ठीक है, बताओ जरा, सबको क्लियर है यहां तक? हाँ जी, यस, सबको क्लियर है? बोलो जरा भाई लोगों, हाँ ना बोलते रहो, है ना, बहुत ही बढ़िया। अच्छा, एक चीज और देखो, एक छोटी सी चीज लिखी है कि some of the carbohydrates which are sweet in taste, उनको क्या कहते हो हम? शुगर कहते हैं, है ना। जो स्वीट होते हैं टेस्ट में, टेस्ट में उनको शुगर्स कहा जाता है। अ, जैसे सुक्रोज की ये बात कर रहा है, use in our home is sucrose, है ना, सुक्रोज। अच्छा देखना जरा, carbohydrates are also called saccharides. Carbohydrate का एक और नाम क्या है? इनको सैकेराइड्स भी कहा जाता है। सैकेराइड का मतलब क्या है? एक ग्रीक वर्ड है सैकेरॉन, इसका मतलब होता है शुगर, है ना। तो शुगर से ही बना है सैकेराइड। शुगर मतलब जो टेस्ट में स्वीट होते हैं उनको हम लोग शुगर कहते हैं। बहुत ही बढ़िया। हाँ, अरे दादा अभी आएगा सब कुछ आगे, फ्रक्टोज, ग्लूकोज, सारा सब कुछ आगे पढ़ेंगे, थोड़ा धीरे धीरे, है ना, तसल्ली से, ठंडा करके खाएंगे हम, गरम गरम नहीं, है ना। हम्म, अब देखो हम लोग बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट्स के क्लासिफिकेशन की, है ना। अब जो अपना अगला टॉपिक है अगला जो टॉपिक है वो उसमें हम लोग देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। अब यार क्लासिफिकेशन करने का कोई, कोई एक बेस होना चाहिए ना कि आपने कार्बोहाइड्रेट को किस बेस पे क्लासिफाई किया है। यस, तो क्लासिफिकेशन देखो किस बेस पे किया है, classified on the basis of their behaviour on hydrolysis. आपने कार्बोहाइड्रेट का हाइड्रोलिसिस करवाया और फिर उससे जो जो उसका बिहेवियर था उस बिहेवियर के बेसिस पे हमने कार्बोहाइड्रेट्स को क्लासिफाई किया। क्या मतलब हुआ इस बिहेवियर का, देखो जरा। क्लासिफिकेशन में सबसे जो पहला क्लासिफिकेशन है that is monosaccharide. क्या कहा गया सबसे पहले? मोनोसेकेराइड। मोनोसेकेराइड का मतलब क्या हो गया कि a carbohydrate that can not be hydrolysed to give further simpler units of polyhydroxy aldehyde और कीटोन। ये हाँ, अरे स्ट्रक्चर की आगे बात करेंगे भाई, अभी बोल रहा हूं, धीरे धीरे रुको तो सही, स्ट्रक्चर वगैरह सारी चीज देखेंगे अभी, है ना। हर चीज जो आपके ncert में है वो मैं समझाऊंगा, विश्वास रखो अभी, है ना। जंप करके नहीं भागेंगे हम लोग कि अभी मैंने बताया नहीं कि सुक्रोज ग्लूकोज का नाम ही नहीं लिया और आप पहले उसके स्ट्रक्चर की बात करो। धीरे धीरे तसल्ली रखो, है ना, विश्वास रखो। क्लास में आए हो तो मुझे थोड़े अपने ज्ञान की बारिश करने का मौका दो, है ना। उसके बाद कुछ कमी रह जाए वो आप बता सकते हो, फिर आप डाउट पूछ सकते हो, ठीक है ना। हाँ, तो मोनोसेकेराइड का मतलब क्या हो गया? मोनोसेकेराइड का मतलब है जो सिंपलेस्ट टाइप के सेकेराइड्स होते हैं ना, जिनका आप फर्दर हाइड्रोलिसिस नहीं कर सकते, उनको मोनोसेकेराइड कहा जाता है, है ना। आप बोलोगे सर एग्जांपल दो जरा, है ना। आगे देखो एक चीज और ये भी लिखता है कि about 20 monosaccharide are known to be occur in nature, और इनके एग्जाम्पल थोड़े से इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है। जो सबसे वेल नोन, अ, सेकेराइड्स हम लोग पढ़ते हैं, जैसे ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, राइबोज हो गया, ये वाले सेकेराइड्स मोनोसेकेराइड की, अ, की वाली कैटेगरी में आते हैं। मोनो मतलब एक, है ना, जिनको आप फर्दर क्या नहीं कर सकते, हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते, है ना, उनको मोनोसेकेराइड बोला जाएगा। अच्छा, दूसरा है ओलिगोसेकेराइड। देखो ओलिगोसेकेराइड इस बार आपके सिलेबस से हट गया है, है ना। जो 30% सिलेबस रिडक्शन हुआ है ना, उसमें सिर्फ मोनोसेकेराइड ही है, है ना। ये वाला जो ओलिगोसेकेराइड है और जो ये पॉलीसेकेराइड है, ये दोनों ही चीज सिलेबस से हट चुकी है। बट फिर भी मैं एक बार के लिए, क्योंकि क्लासिफिकेशन में आई है तो क्लासिफिकेशन हम लोग देख लेते हैं, बाकी डिटेल स्टडी हम लोग नहीं करेंगे, है ना, क्योंकि ये सिलेबस का पार्ट नहीं है, ठीक है। और इस समय हम प्योरली उसी, अ, अ, यूं मानो कि, अ, सिलेबस पे फोकस कर रहे हैं जो इस बार एग्जाम में पूछा जाना है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से वही ज्यादा सही है, क्यों, आप क्या कहते हो? आप लोगों की भी मेरे हिसाब से यही राय होगी, है ना। हाँ बहुत बढ़िया। ओलिगोसेकेराइड का मतलब क्या होता है? देखो लिखा है इसने that yield 2 to 10 monosaccharide units on hydrolysis are called oligosaccharide. मतलब जिसके हाइड्रोलिसिस से दो या दो से लेके दस तक मोनोसेकेराइड यूनिट मिलती हो, मतलब एक सेकेराइड है जिसका आपने हाइड्रोलिसिस करवाया तो उसको आपको दो मोनोसेकेराइड यूनिट मिली, तो इसको नाम दे दोगे आप ओलिगोसेकेराइड। दो से लेके दस तक मिलनी चाहिए, है ना, टू टू टेन। अगर मोनोसेकेराइड यूनिट आपको मिल रही है हाइड्रोलिसिस से तो उसको आप बोलोगे ओलिगोसेकेराइड, है ना। ओलिगोसेकेराइड में भी फर्दर आप कर सकते हो डाइसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड, टेट्रासेकेराइड। मतलब मान लो किसी सेकेराइड के हाइड्रोलिसिस से दो मोनोसेकेराइड यूनिट मिली तो आप बोलोगे ये है डाइसेकेराइड, है ना। अगर तीन मोनोसेकेराइड यूनिट मिली हाइड्रोलिसिस से तो आप बोलोगे ट्राइसेकेराइड, चार मिली तो टेट्रासेकेराइड, ठीक है ना। बात समझ आ रही है मेरी? हाँ, तो ये था ओलिगोसेकेराइड। अच्छा, फिर एक और आता है पॉलीसेकेराइड, है ना। तो पॉलीसेकेराइड में तो बहुत सारी चीजें आ जाती है। Carbohydrates which yield a large number of monosaccharide unit on hydrolysis. Sorry, आप इनके एग्जाम्पल ध्यान रख सकते हो, स्टार्च हो गया, ग्लूकोज हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, गम्स हो गया, ये सारी चीजें इसके एग्जाम्पल वाली कैटेगरी में आ जाती है। और एक और चीज लिखता है, देखो इंपॉर्टेंट चीज, कि जो पॉलीसेकेराइड होते हैं ना, are not sweet in taste, hence they are also called non sugars, है ना। इनको क्या कहा जाता है? नॉन शुगर्स भी कहा जाता है। नॉन शुगर क्यों? शुगर किसको कह रहे थे? जो जिनको जो मीठे थे टेस्ट में, है ना। तो ये जो लिखता है कि जो पॉलीसेकेराइड होते हैं वो स्वीट नहीं होते टेस्ट में, तो इनको नॉन शुगर वाली कैटेगरी में चेंज, दूसरी वाली कैटेगरी में भी आप डाल सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक और चीज, जो अगला पूरा पैराग्राफ है ना, ये पूरा पैराग्राफ, ये पूरा पैराग्राफ ही इंपॉर्टेंट है। आप यूं पे इस पे तो अंडरलाइन कर लो, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो इस पूरे पैराग्राफ पे। इस पैराग्राफ में इतने सारे क्वेश्चंस पूछे गए ना आज तक। अगर आप प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स में क्वेश्चंस देखोगे, चाहे आप अपने सीबीएसई के चेक कर लो या फिर आईआईटी जेईई या फिर कुछ और नीट वगैरह के क्वेश्चन आप चेक कर लो, आपको इस वाले जो पैराग्राफ से खूब सारे टॉपिक्स, खूब सारे जो क्वेश्चंस है वो सिलेबस में आ जाएंगे, ठीक है। क्या है देखो, लिखता है कि the carbohydrates may be classified as either reducing और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स, है ना। रिड्यूसिंग शुगर और नॉन रिड्यूसिंग शुगर। क्वेश्चन ऐसे आता है डायरेक्ट कि भाई ग्लूकोज क्या है, रिड्यूसिंग है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, या फिर which of the following is a reducing sugar, इस तरह का क्वेश्चन आता है। तो पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा, सर ये रिड्यूसिंग शुगर होता क्या है, है ना, रिड्यूसिंग शुगर होता क्या है। सुनना जरा, आप लोगों ने फेलिंग सॉल्यूशन का नाम सुना है, टॉलेंस रिएजेंट का नाम सुना है क्या? हाँ भाई, आपने फेलिंग सॉल्यूशन और टॉलेंस सॉल्यूशन, अ, टॉलेंस रिएजेंट का नाम सुना है क्या? हम्म, कौन से चैप्टर में सुना है बताओ जरा, बताओ जरा, याद होना चाहिए आपको। यस, कहां देखा है हमने Tollens reagent, Fehling reagent, Fehling solution, Tollens reagent, कौन से चैप्टर में सुना है? हाँ जी, कौन से चैप्टर में सुना है बताओ? नहीं सुना? अरे भाई, हाँ सुना बट एक्सप्लेन कर दे। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। अरे एल्डिहाइड कीटोन में ये टॉपिक पढ़ा था ना कि एल्डिहाइड को कीटोन से अलग करना हो, डिस्टिंग्विश करना हो, तो हम लोग टॉलेंस टेस्ट करते थे, फेलिंग टेस्ट करते थे, याद आया कुछ? तो अगर आपका कोई carbohydrate, all those carbohydrate which reduce Fehling solution and Tollens reagent, उनको हम कहेंगे रिड्यूसिंग शुगर, है ना। रिड्यूसिंग शुगर का मतलब इनऑर्ग, हाँ जी, अरे इनऑर्गेनिक करेंगे, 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 इनऑर्गेनिक भी करेंगे। हाँ, तो अगर, अगर आपका जो कार्बोहाइड्रेट है वो टॉलेंस रिएजेंट को या फिर फेलिंग रिएजेंट को अगर रिड्यूस कर पा रहा है, तब तो आप बोलोगे ये शुगर रिड्यूसिंग शुगर है, और नहीं कर पा रहा दैट मींस वो रिड्यूसिंग शुगर नहीं है। ठीक है, मेरे हिसाब से ये कहानी क्लियर है। अब बात ये आती है, ये क्या लिखता है, अगली वाली लाइन को गौर कर लेना। ऑल मोनोसेकेराइड्स वेदर एल्डोज और कीटोज आर रिड्यूसिंग शुगर। गांठ बांध लो इसकी, क्या कर लो, गांठ बांध लो, कसम खा लो, भूलोगे नहीं, मेरी कसम नहीं खाओगे, अपने हिसाब से देख लेना किसकी खानी है। हम्म, चाहे मोनोसेकेराइड हमने पढ़ा था ना एग्जाम्पल, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ये सारे थे मोनोसेकेराइड्स, है ना, तो ये सारे के सारे रिड्यूसिंग शुगर होते हैं। ठीक है, अब इसने एक चीज और लिखी है कि वेदर एल्डोज और कीटोज, इसका क्या मतलब हुआ? एल्डोज और कीटोज का मतलब क्या हुआ? हाँ, एल्डोज और कीटोज, एल्डोज मतलब उसमें फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए एल्डिहाइड, और कीटोज मतलब उसमें फंक्शनल ग्रुप कौन सा होगा, कीटोन। अरे ऑब्वियस है, जिसके पास एल्डिहाइड और कीटोन फंक्शनल ग्रुप है वो तो फेलिंग टेस्ट को रिड्यूस कर ही सकता है, फेलिंग सॉल्यूशन को रिड्यूस कर ही सकता है, टॉलेंस रिएजेंट को सॉल्यूशन, टॉलेंस रिएजेंट को, अ, रिड्यूस कर ही सकता है ना, क्योंकि रिडक्शन करता कौन है, एल्डिहाइड या कीटोन। तो जिसके पास एल्डोज या फिर कीटोज प्रेजेंट हो, जितने भी मोनोसेकेराइड यूनिट्स होंगी सारे के सारे, है ना, सारे के सारे रिड्यूसिंग शुगर वाली कैटेगरी में आएंगे। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। हाँ, अपनी देख लो, अपने हिसाब से देख लो किसकी खानी है। <laughs> जिसको जल्दी निपटाना हो ना उसकी खा लेना। यस, क्यों सही कह रहा हूं क्या मैं? बताओ जरा, यहां तक सबको क्लियर है क्या? बोलो भाई। और क्लियर है तो जिसने लाइक नहीं कर रहा फटाफट लाइक कर दो। हाँ, यहां तक सबको क्लियर है, थम्स अप करके बताओ मुझे, फिर आगे बढ़ूंगा मैं। मोनोसेकेराइड पढ़ने वाले अब इसके बाद, फटाफट बताओ जरा, सबको क्लियर है क्या? हम्म, सबको क्लियर है? आगे बढ़ सकता हूं? यस, फटाफट लिख दिया करो, हाँ ना लिख दिया करो, हम्म, ताकि मुझे थोड़ी तसल्ली हो जाए, शांति से मिल जाए कि हाँ भाई मेरी कही हुई बात आपके कानों तक पहुंच रही है, है ना, और दिमाग तक भी। ठीक है, हाँ आपकी खाएंगे, मेरी मत कहियो भाई, हाँ, है ना। और ध्यान दो कि कान तक, दिमाग तक पहुंचे और दूसरी साइड से निकले ना, है ना, इधर लगा के रखियो कान पे, एक तरफ से घुसने दो, दूसरी तरफ से निकलने मत दो। कब तक चलेगी क्लास? एक घंटे चलेगी भाई, अभी आधा घंटा हुआ है, एक घंटे चलेगी शिवम दादा, अभी हाफ एन आवर हुआ है क्लास को चलते हुए, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं मोनोसेकेराइड्स। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? मोनोसेकेराइड। और मोनोसेकेराइड अभी हमने पढ़ा कि मोनोसेकेराइड का फर्दर हाइड्रोलिसिस नहीं किया जा सकता, है ना, मोनोसेकेराइड को आप फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते। ठीक है, तो क्या कर सकते हो, देखो क्या लिखता है कि मोनोसेकेराइड को आप क्लासिफाई कर सकते हो on the basis of number of carbon atoms and the functional group. देखना जरा, आपके सामने, आपके सामने एक टेबल बनी हुई है, है ना, एक टेबल बनी हुई है डिफरेंट टाइप ऑफ मोनोसेकेराइड्स की, है ना। टेबल दिख रही है आपको? हाँ जी दिख रहा है ना। देखो इसमें लिखा है ट्रायोज। भाई ट्रायोज बोले तो उसके पास कितने कार्बन एटम है? चार, तीन, सॉरी अब मैं तीन होते हैं ट्रायोज में। टेट्रोज मतलब चार कार्बन एटम, पेंटोज मतलब पांच कार्बन एटम, हेक्सोज मतलब छह और हेप्टोज मतलब सात। नंबर ऑफ कार्बन एटम के बेसिस पे हमने इस तरह से उनका नाम लिख दिया। अच्छा, अब मान लो उसके पास फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है एल्डिहाइड, तो इसका नाम हो जाएगा एल्डोट्रायोज। और अगर उसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप है तो उसका नाम हो जाएगा कीटोट्रायोज। यस, अरे मेरी बात समझ आ रही? मान लो छह कार्बन होते, छह कार्बन को आपने हेक्सोज बोला है और उसके अंदर एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है तो नाम क्या हो जाएगा? एल्डोहेक्सोज। और अगर उसमें कीटो है तो कीटोन का क्या नाम हो जाएगा? कीटोहेक्सोज। बताओ ये चीज क्लियर है क्या आपको? हाँ भाई ठीक है ना, यहां तक कोई परेशानी नहीं है मेरे हिसाब से, मान के चल रहा हूं मैं तो। भाई अगर यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना, तो फिर इस चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, और अगर मैं सबसे इंपॉर्टेंट कहूं तो भी कोई बुराई नहीं है, टॉपिक पढ़ने वाले हैं ग्लूकोज। यस, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इस चैप्टर में जो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो ग्लूकोज पे पूछे जाते हैं, है ना, ग्लूकोज की स्ट्रक्चर पे पूछे जाते हैं। तो ग्लूकोज बहुत अच्छे से समझ लेना, इधर उधर की बात मत करो, है ना, पढ़ाई पे ध्यान दो दादा। अरे इसमें बहुत सिंपल चीजें हैं बट थोड़ी सी ट्रिकी है, ध्यान देना उनका। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज की। ग्लूकोज को आप प्रिपेयर कैसे कर सकते हो, बहुत आसान मेथड से कैसे कर सकते हो। पहला है फ्रॉम सुक्रोज, है ना, सुक्रोज बोले तो केन शुगर, है ना, उसको सुक्रोज बोला जाता है। तो ये लिखता है कि अगर आपने सुक्रोज को बॉइल कर दिया विद डाइल्यूट HCl और H2SO4 in alcoholic solution, ये देखो रिएक्शन आपके सामने लिखी हुई है।
सुक्रोज का फॉर्मूला आपको पता है? यस, सुक्रोज का फॉर्मूला सबको पता है क्या? दिस इज सुक्रोज, जिसको हम शुगर बोलते हैं, केन शुगर, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये इसका फॉर्मूला होता है। यस, और इसका आपने एसिडिक मीडियम में क्या करवा दिया? हाइड्रोलिसिस करवा दिया। तो इससे क्या बना? एक बना ग्लूकोज और दूसरा बना फ्रक्टोज। तो पहला मेथड है ग्लूकोज प्रिपेयर करने का, पहला मेथड है by the acidic hydrolysis of sucrose. ठीक, अच्छा एक चीज आपने नोट करी क्या? ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों का केमिकल फॉर्मूला सेम दिख रहा है। क्या दिख रहा है क्या आपको? चेक करो जरा। हाँ भाई, अरे ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों का केमिकल फॉर्मूला आपको सेम दिखाई दे रहा है? मुझे तो दिख रहा है। हम्म, सेम है ना? तो इनको क्या बोलूंगा मैं फिर? अगर किसी का केमिकल फॉर्मूला सेम हो और प्रॉपर्टीज अलग-अलग हो तो इनको क्या कहा जाता है? हाँ जी, इनको क्या कहा जाता है? यस, क्या रिलेशन है दोनों में? रिलेशन बनाना आता है ना आपको, जरूरी है आजकल बहुत। हाँ सर वो आइसोमर है। अरे क्या बात लड़की, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सही कह रहे हो, आइसोमर्स कह सकते हो, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाँ बिल्कुल सही भाई, दोनों का केमिकल फॉर्मूला सेम है और अगर, अगर हम लोग इनकी स्ट्रक्चर्स बनाएंगे ना, इनकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो डिफरेंट डिफरेंट होगी। Same chemical formula, properties different, इनको क्या कहा जाएगा? एक दूसरे के आइसोमर्स आप कह सकते हो। ठीक है, हाँ वेरी गुड। अच्छा, तो ये पहला मेथड था ग्लूकोज प्रिपेयर करने का by the acidic hydrolysis of sugar. अच्छा, आप स्टार्च से भी बना सकते हो। क्या कर सकते हो? स्टार्च से भी आप बना सकते हो। कैसे? कमर्शियली। देखो ग्लूकोज को कमर्शियली इसी मेथड से बनाया जाता है। Commercially glucose is obtained by the hydrolysis of starch by boiling it with dilute H two S O four at high temperature. देख रहे हो आप 393 अंडर प्रेशर, है ना। स्टार्च का जो फॉर्मूला होता है ना, स्टार्च हो या फिर सेल्यूलोज, उसका फॉर्मूला ये लिखा हुआ है ना। ये एक पॉलीसेकेराइड है, इसी वजह से एन लिखा हुआ है, है ना, कि यही चीज जो है ना, यही वाली यूनिट कितनी बार रिपीट हो रही है? एन बार, है ना, एन टाइम्स रिपीट हो रही है। समझ आ रही? यही वाली चीज कितनी बार यूनिट कितनी बार रिपीट हो रही है? एन टाइम्स। ऑलराइट, तो इसका आपने हाइड्रोलिसिस करवा दिया एसिडिक मीडियम में। देखो प्रेशर लेना है आपको 2 से 3 एटीएम और टेम्परेचर लेना है 393 केल्विन। तो क्या बन जाएगा? ग्लूकोज के एन नंबर ऑफ मोल्स बन जाएंगे। बोलो जरा, ठीक है यहां तक? हाँ जी बोलिए, बताओ, क्लियर यहां? हाँ भाई, यहां तक कोई परेशानी हो तो बोल दो, कोई भी अगर परेशानी है किसी तरह की तो बताओ, नहीं तो फिर मैं आगे बढ़ूंगा, नहीं तो फिर मैं आगे बढ़ूंगा। बोलो देखें फटाफट।
ठीक है सर, रिएक्शन कंडीशन एग्जाम में आती है क्या, जैसे टेम्परेचर? हाँ जी बिल्कुल सही, बिल्कुल कह रहे हो, हाँ रिएक्शन कंडीशन आती है। रिएक्शन कंडीशन आपको पता होनी चाहिए ना यार, टेम्परेचर कितना होगा, प्रेशर कितना होगा, ये चीज तो हमें पता ही होनी चाहिए, बिल्कुल एग्जाम में पूछी जाती है। चमक गया, बहुत बढ़िया। स्टार्च वापस बता दो भाई, स्टार्च का मतलब देखो ना, स्टार्च में एक यूनिट होती है C six H ten O five और वो यूनिट एन टाइम्स रिपीट होती है। इसकी स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे ना, आप कहोगे तो मैं बता दूंगा भले, हालांकि सिलेबस से हट गया है, इसकी स्ट्रक्चर आपको बता देंगे, है ना। तो एन नंबर ऑफ टाइम्स यही वाली चीज रिपीट हो जाएगी, ठीक है ना। और उसका हाइड्रोलिसिस करवाने के लिए एन नंबर ऑफ वाटर के मॉलिक्यूल मिल चाहिए होंगे और N number of molecules of glucose मिल जाएगा। ये बात हो गई प्रिपरेशन की। अब बात कर लो आप क्या, स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज की। किसकी बात करेंगे? स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज की, ठीक है। हाँ, अब स्ट्रक्चर पे ही सारी कहानी है इसमें, है ना। ग्लूकोज की स्ट्रक्चर आप में से बहुत सारे लोगों को, आप में से सर पता कैसे लगेगा ग्लूकोज बना कि फ्रक्टोज? अरे वो उसकी प्रॉपर्टीज से पता लगेगा ना, केमिकल रिएक्शन से पता लगेगा, ठीक है। हाँ सुनो जरा, स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज में हम लोग ना एक ग्लूकोज की स्ट्रक्चर आपके सामने बनाई हुई है, देखो ये रहा ग्लूकोज की स्ट्रक्चर आपके सामने बनाई है। लिखता है कि glucose is an aldohexose. Glucose क्या होता है? एक एल्डोहेक्सोज होता है। अभी मैंने आपको बताया हेक्सोज मतलब उसमें कितने कार्बन है? छह कार्बन है। देखो जरा, एक कार्बन और ये चार कार्बन और एक पांच, चार और एक पांच और एक छह, छह कार्बन दिख रहे हैं। और फंक्शनल ग्रुप कौन सा दिख रहा है आपको इसमें? एल्डिहाइड। कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? एल्डिहाइड। तो ये हेक्सोज तो है ही, और हेक्सोज में भी कौन सा हेक्सोज है? ये एल्डोहेक्सोज है। क्या है? एल्डोहेक्सोज है, ठीक है। तो ये लिखता है कि glucose is an aldohexose and is also known as dextrose. क्या कहा जाता है इसको? डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। अच्छा, डेक्सट्रोज क्यों कहा जाता है ये कौन बताएगा? हम्म, इसको डेक्सट्रोज क्यों कहा जाता है ये कौन बताएगा? बताओ, देखें, मौका दे रहा हूं मैं आपको। डेक्सट्रोज क्यों कहा जाता है, कौन बताएगा इस चीज को? डेक्स्ट्रो रोटेटरी शुगर है, लेफ्ट रोटेटिंग, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, पीपीएल को क्लॉकवाइज। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो, वेरी गुड। हाँ जी बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो।
हाँ, डेक्सट्रोज का मतलब ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा देता है, है ना, इसी वजह से ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। तो ये जो है ना, सबसे पहली चीज लिखता है, देखो ये वाली चीज, it was, it was assigned the structure given below on the basis of the following evidences. ये वाली जो स्ट्रक्चर हमने बनाई ना ग्लूकोज की, ये वाली देखो स्ट्रक्चर जिसमें फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड और चार OH ग्रुप प्रेजेंट है, पांच OH ग्रुप कहना चाहिए। ये हमने ग्लूकोज की स्ट्रक्चर बनाई। तो कोई ये पूछेगा कि आपने कैसे ग्लूकोज की ये वाली स्ट्रक्चर बना दी, है ना, आपने कैसे ये ग्लूकोज की स्ट्रक्चर बना दी, तो इसके कुछ एविडेंस है, है ना, इसके क्या-क्या एविडेंस है इस स्ट्रक्चर के पीछे, वो एविडेंस आपके सामने यहां लिखे हुए हैं, इसको अच्छे से समझ लेना। देखना जरा क्या लिखता है ये कि its molecular formula was found to be six S H twelve O six. भाई मॉलिक्यूलर फॉर्मूला फाउंड करने के तो बहुत सारे मेथड होते हैं, और ये चेक किया गया, ये देखा गया कि इसका जो केमिकल फॉर्मूला था वो C six H twelve O six था, और जो स्ट्रक्चर बना रखी है वो भी C six H twelve O six ही थी। चलो बढ़िया, पहला पॉइंट तो हमें समझ आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, दूसरी चीज ये कही गई कि जब आपने ग्लूकोज का हीट किया किसके साथ, एच आई के साथ, एच आई के साथ हीट किया, इट फॉर्म्स एन हेक्सेन। तो एच आई के साथ हीट करने से क्या बना, एन हेक्सेन बना। ग्लूकोज को जब एच आई के साथ हीट किया गया तो क्या बना, एन हेक्सेन बना। अच्छा, इससे क्या कंक्लूजन निकला फिर, अगर एन हेक्सेन बना तो इससे क्या कंक्लूजन निकला, दिखता है suggesting that all the six carbon atoms are linked in a straight chain. बताओ ये चीज समझ आई कि नहीं आई आपको? हाँ भाई, ये बात समझ आई कि नहीं आई कि बोला गया जब आपने इसका एच आई के साथ रिडक्शन किया तो आपको एन हेक्सेन मिला। एन हेक्सेन मिला, इसका मतलब इसकी स्ट्रक्चर में छह कार्बन के जो एटम्स हैं वो एक स्ट्रेट लाइन में जुड़े हुए हैं, और आप स्ट्रक्चर में देख सकते हो जो छह कार्बन के एटम हैं वो बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन में जुड़े हुए हैं। सबको बोलना पड़ेगा हाँ ना, समझ आया कि नहीं आया? यस, आ रही है समझ को सबको? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो पहला फॉर्मूला, पहली रिएक्शन एच आई के साथ करवाने से एन हेक्सेन बना, that means छह कार्बन के एटम बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में है, इस स्ट्रक्चर में छह कार्बन के एटम स्ट्रेट लाइन में। बहुत बढ़िया। अरे OH का रिडक्शन हो गया भाई, किसी ने पूछा सर OH कहां चला गया, OH रिड्यूस हो गया, OH का रिडक्शन हो गया और वो किसमें कन्वर्ट हो गया, एल्केन में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, रिडक्शन कब से बोल तो रहा हूं, ऑक्सीजन हट गया। अच्छा फिर सुनना जरा, अगली रिएक्शन करवाई इसकी हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ। किसके साथ? हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ। ये रिएक्शन मैं आपको पिछले वाले चैप्टर में बता चुका हूं कि जब एल्डिहाइड या फिर कीटोन हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है। सुनना जरा एक बार मैं फिर बता देता हूं। हाइड्रोक्सिल अमाइन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। देखो एल्डिहाइड या फिर कीटोन के पास ये वाला ग्रुप प्रेजेंट होता है। यस, आपको हाइड्रोक्सिल अमाइन का फॉर्मूला पता है क्या?
हाँ जी, हाइड्रोक्सिल अमाइन का फॉर्मूला पता है आपको? ये होता है हाइड्रोक्सिल अमाइन। देखो OH ग्रुप भी लगा हो और NH2 group भी लगा हो, हाइड्रोक्सिल अमाइन। तो ये इसके साथ रिएक्ट करेगा, यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और देखो कार्बन से साथ डबल बॉन्ड से कौन जुड़ जाएगा? NOH जुड़ जाएगा। इसको क्या कहते हो आप? ऑक्साइम। इसको क्या कहते हो? ऑक्साइम कहते हो। तो ऑक्साइम बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ऑक्साइम बन जाएगा। देखो यही यहां बनाया हुआ है, सुनो जरा, देखो ये बन गया CHO group इस NH2OH के साथ रिएक्ट करके ये देखो ऑक्साइम ये बन गया। ये लिखा है ना कि glucose react with hydroxylamine to form an oxime. Yes, पिछले चैप्टर की रिएक्शन है, पिछले भी नहीं पिछले से पिछले चैप्टर की, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड की, है ना। तरीका मैंने बता दिया प्रोडक्ट कैसे बनाना है। प्रोडक्ट ऐसे बनाना है, this is hydroxylamine, water का मॉलिक्यूल बाहर निकालो, कार्बन को डबल बॉन्ड से नाइट्रोजन से जोड़ दो, C double bond N O H बन जाएगा और इसी को ऑक्साइम ग्रुप कहा जाता है। ठीक है, अच्छा इससे क्या पता लगता है, अगर ये रिएक्शन हो रही है इससे क्या पता लगता है, ये हम लोग अभी थोड़ी देर में पढ़ेंगे। इसकी एक और रिएक्शन भी करवानी है, किसके साथ? इसकी एक और रिएक्शन करवानी है HCN के साथ। HCN बोले तो, HCN बोले तो हाइड्रोजन साइनाइड, ठीक है ना। HCN आपको पता है वीक एसिड है, H plus और CN minus में डिसोसिएट होता है। ये रिवीजन करवा रहा हूं मैं आपका, ये दोनों रिएक्शन करवा चुका हूं मैं, ये दोनों रिएक्शन करवा चुका हूं, दोबारा करवा रहा हूं, फिर कह रहा हूं वापस देख लो, है ना, वापस देख लो। देखो ये टूटेगा कैसे, H plus और CN minus में। तो ये जो CN minus होगा ना, CN minus क्या है, एक इलेक्ट्रोफाइल है कि न्यूक्लियोफाइल है? सारे लोग बोलेंगे ये इलेक्ट्रोफाइल है कि न्यूक्लियोफाइल है। आप कहोगे सर ये तो हमें पता है पहले से, ये तो हमें पहले से पता है कि जो CN minus होता है उसके पास lone pair of electron present है, तो इसकी टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की है। और जो भाई साहब इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की टेंडेंसी रखते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं न्यूक्लियोफाइल्स। ठीक है, ऑलराइट। तो जो न्यूक्लियोफाइल्स हैं, सुनना जरा, ये है C double bond O group, aldehyde group या फिर कीटोन, कुछ भी हो सकता है, एल्डिहाइड या कीटोन कुछ भी हो सकता है। इसके साथ रिएक्ट करने आएगा कौन, CN minus. कैसे रिएक्ट करेगा सुनना जरा, देखते रहना, फिर मत बोलना कि सर रिपीट कर दो, अच्छे से समझा रहा हूं अभी समझ लेना अच्छे से। भैया कार्बन और ऑक्सीजन है यहां, किसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा होती है आप बताओ? कार्बन और oxygen, which is more electronegative? आप कहोगे सर ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है, मान लिया आपकी बात। अगर ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है तो ये वाले जो बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इनको कौन खींचेगा अपनी तरफ? जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है वही खींचता है, है ना। तो oxygen in bond pair of electrons को अपनी तरफ खींचेगा, तो ऑक्सीजन वाली साइड जो होगी वो it is electron rich side, इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा। और कार्बन से क्योंकि इलेक्ट्रॉन दूर चले गए हैं तो ये वाली इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट साइड हो जाएगी और इस पे चार्ज आएगा पॉजिटिव। यस, अब ये जो सी एन माइनस है ये अटैक करेगा इस पार्शियल पॉजिटिव पे, न्यूक्लियोफाइल का एडिशन हो जाएगा। It is an example of nucleophilic addition reaction, chapter number 3 organic chemistry का। अगर सी एन माइनस ने इस कार्बन पे अटैक किया तो दोनों कार्बन के बीच एक बॉन्ड बनने लगेगा। और आपको पता है जब नए बॉन्ड बनते हैं तो जो पुराने वाले बॉन्ड होते हैं ना वो टूट जाते हैं, और पुरानों में भी जो वीक होगा वो पहले टूटेगा, है ना। कुदरत का यही नियम है भाई, जब नया बॉन्ड बनता है तो पुराना बॉन्ड तोड़ना पड़ता है, और समझदारी इसी में है। मैं हमेशा बोलता हूं नया बॉन्ड बनाओ, पुराना बॉन्ड तोड़ दो। हाँ, तो ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ये वाले बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन किसको मिल जाएंगे, ऑक्सीजन को मिल जाएंगे। आप कहोगे सर क्या बन गया, इस कार्बन पे सी एन लग जाएगा और इधर ऑक्सीजन पे चार्ज आएगा माइनस। ठीक है, बात समझ आई। और इस माइनस के पास ये जो H plus बचा हुआ है वो लग जाएगा, सी ओ एच सी एन बन जाएगा। और इस कंपाउंड का नाम क्या है, ऐसे कंपाउंड्स को क्या कहते हो आप? हाँ जी, जिस कार्बन पे, जिस कार, अगर एक ही कार्बन पे OH और CN दोनों ग्रुप लगा हो, एक ही कार्बन पे OH और CN group दोनों ग्रुप लगा हो, तो ऐसे कंपाउंड्स को क्या कहा जाता है? हम्म, ऐसे कंपाउंड्स को क्या कहा जाता है? कितने लोगों को पता है? फटाफट बोलो देखें। हम्म, फटाफट बोलो भाई। साइनोहाइड्रिन कहा जाता है। ये लड़की पढ़ने वाली है भाई, अनुष्का ने बिल्कुल सही बोला, रेखा ने भी बिल्कुल सही बोला है, बहुत बढ़िया। इसको क्या कहते हो? इसको कहा जाता है साइनोहाइड्रिन, ठीक है ना। तो जब ग्लूकोज की रिएक्शन, सुनना, <laughs> ज्विटर आयन, अबे कहां से आ गया ज्विटर आयन महाराज। देखो, जब ग्लूकोज की रिएक्शन हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ करवाई तो एक्साइम बन, ऑक्साइम बना, और जब उसकी रिएक्शन HCN के साथ करवाई तो क्या बना? साइनोहाइड्रिन बना। इससे क्या पता लगता है? इससे यह पता लगता है कि ग्लूकोज के पास ये C double bond O group present है। इससे क्या पता लगा? इससे यह पता लगा कि ग्लूकोज के पास C double bond O group present है। बताओ जरा, बात समझ आई क्या? हाँ जी, क्लियर है। इससे यह पता लगा कि ग्लूकोज के पास C double bond O group present है, क्योंकि C double bond O group ही हाइड्रोक्सिल अमाइन और HCN के साथ इस तरह से रिएक्ट करता है। मेरे हिसाब से ये वाली चीज सबको क्लियर है, और जिसको विश्वास ना हो वो देख लो, आपके सामने लिखा हुआ है, ये रहा। यस, क्लियर सबको? हाँ भाई, सबको क्लियर। NH2OH के साथ देखो ये बन गया आपका ऑक्साइम, और HCN के साथ बन गया hydroxyl, uh, sorry cyanohydrin. And adds a molecule of hydrogen cyanide to give cyanohydrin. These reactions confirm the presence of a carbonyl group C double bond O in glucose. जो चीज मैंने बोली बिल्कुल एज इट इज वही चीज लिखी हुई थी।
ठीक है, बहुत बढ़िया। हम्म, आगे बढ़ते हैं अगली रिएक्शन पे। आगे लिखता है ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन की। क्या किया कि ग्लूकोज का आपने ऑक्सीडेशन करवाया Br2 के साथ। Br2 ना एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी होता है। Br2 क्या होता है? एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी होता है। तो आपने देख, देखा कि उसमें एक C double O H group मिला। कितना मिला? एक ही C double bond O H group, एक ही कार्बोक्सिलिक ग्रुप मिला। देखो लिखा है ना, glucose gets oxidise to 6 carbon carboxylic acid, जिसको क्या कहा जाता है? ग्लूकोनिक एसिड कहा जाता है। ग्लूकोनिक एसिड कहा जाता है on reaction with a mild oxidising agent like bromine water. अच्छा, इससे क्या पता लगेगा? हाँ, इससे क्या पता लगेगा भाई? अगर वो ब्रोमीन के साथ ऑक्सीडेशन से ग्लूकोनिक एसिड बन रहा है, इससे क्या पता लगेगा? इससे यह पता लगेगा, indicates that the carbonyl group is present as an aldehydic group. भाई कार्बोनाइल में तो दोनों ग्रुप हो सकते हैं, कीटोन भी हो सकता है, एल्डिहाइड भी हो सकता है, बट इस रिएक्शन से यह पता लग गया कि इसमें कौन सा फंक-, कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है, एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है। क्यों? क्योंकि Br2 water होता है एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है ना, और जो आपका एल्डिहाइड होता है उसका तो ऑक्सीडेशन कर देता है माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। मान लो यहां पर अगर कीटोन होता ना, यहां पर क्या होता कीटोन, तो उसका ब्रोमीन वाटर ऑक्सीडेशन नहीं कर पाता। हम्म, अगर यहां कीटोन होता तो उसका ब्रोमीन वाटर ऑक्सीडेशन नहीं कर पाता, है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं मिलता, बट हमें मिला, इसका मतलब कीटोन ना होके कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, एल्डिहाइड प्रेजेंट है। सारे लोग बताओ जरा, ये वाला आपको जो अगली रिएक्शन थी फोर्थ रिएक्शन क्लियर हुई कि नहीं हुई? हाँ जी, अरे ऑक्सीडेशन की कोई मैकेनिज्म नहीं होती अनुष्का, ऑक्सीडेशन का मैकेनिज्म नॉन वैसे बहुत कम का होता है और ना हमें पढ़ना भी नहीं होता, वो हमारे सिलेबस में भी नहीं होती। ऑक्सीडेशन का मैकेनिज्म जेई वगैरह के सिलेबस में भी नहीं है, ठीक है। बताइयो सबको क्लियर? ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए फिर अगली वाली रिएक्शन की बात करेंगे। नेक्स्ट रिएक्शन है और वो बात होगी next reaction acetylation of glucose. क्या किया गया? ग्लूकोज का एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन का मतलब समझते हो क्या? एसिटाइल ग्रुप का एडिशन करवा दिया गया, मतलब ग्लूकोज की रिएक्शन करवाई गई एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ। एसिटिक एनहाइड्राइड क्या होता है देखना जरा, this is acetic anhydride, इसको एसिटिक एनहाइड्राइड कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, जब ग्लूकोज ने इस एसिडिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट किया तो क्या बना? गिव्स ग्लूकोज पेंटा एसिटेट। ये देखो ग्लूकोज पेंटा एसिटेट, ये वाला है एसिटेट ग्रुप, ये वाला, और ये 4 और 1 5, पेंटा एसिटेट मिला। क्या मिला? ग्लूकोज पेंटा एसिटेट। तो किसी ने पूछा भाई फिर क्या होगा, पेंटा एसिटेट से क्या हुआ?
which confirms the presence of 5 OH group. ये वाली रिएक्शन हमने अल्कोहल में पढ़ी थी, है ना। अल्कोहल में हमने पढ़ा था कि जो अल्कोहल होता है वो किसके साथ रिएक्ट करता है, एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट कर लेता है। तो अगर आपको पेंटा एसिटेट मिला है, इसका मतलब इस ग्लूकोज के अंदर 5 OH ग्रुप प्रेजेंट रहे होंगे। कितने OH ग्रुप प्रेजेंट रहे होंगे? 5 OH ग्रुप प्रेजेंट रहे होंगे। तो ये वाली जो स्ट्रक्चर है उसमें आप चेक कर सकते हो, 4 और 1 5 OH ग्रुप प्रेजेंट है। यस, अरे बोलो, 5 OH ग्रुप प्रेजेंट है इस वाली स्ट्रक्चर में, ठीक है ना। तो इससे ये कंफर्म हुआ कि 5 OH ग्रुप प्रेजेंट थे, बहुत ही बढ़िया। अब अगली रिएक्शन एक बार और, हाँ अगली रिएक्शन ऑक्सीडेशन की रिएक्शन है, सुनना जरा। लिखता है on oxidation with nitric acid, nitric acid के साथ ऑक्सीडेशन करवाया अब की बार, क्या मिला? Glucose as well as gluconic acid both yield a dicarboxylic acid. देखो जब आपने ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करवाया किसके साथ, नाइट्रिक एसिड के साथ, तो ये जो ग्रुप था ये भी ऑक्सीडाइज हो गया C double bond OH group में, और जो 1 डिग्री अल्कोहल था वो भी ऑक्सीडाइज हो गया C double bond O H group में। अच्छा, तो इससे क्या पता लगा? इससे ये पता लगा, इसको बोला जाता है सैक्रिक एसिड। क्या नाम है इसका? सैक्रिक एसिड, है ना। ग्लूकोनिक एसिड से भी सैक्रिक एसिड मिला और ग्लूकोज से भी सैक्रिक एसिड मिला, ठीक है। इससे क्या पता लगा? लिखता है this indicates the presence of a primary alcoholic group in glucose. इससे क्या पता लगा कि जो 5 OH ग्रुप प्रेजेंट है उसमें से एक OH ग्रुप जो है वो 1 डिग्री है। क्या पता लगा इस रिएक्शन से कि 5 अल्कोहलिक ग्रुप में से एक अल्कोहलिक ग्रुप क्या है, वो 1 डिग्री है। आप बोलोगे सर ये कैसे पता लगा लिया आपने, है ना, वो कैसे पता लगा लिया? देखो भाई, इसमें आपको डाई कार्बोक्सिलिक एसिड मिला। डाई कार्बोक्सिलिक एसिड का रीजन एक तो ये था कि CHO का ऑक्सीडेशन हो गया। अब CHO group के प्रेजेंस के बारे में तो पहले ही हम लोग पढ़ चुके हैं, है ना, CHO की प्रेजेंस के बारे में तो पहले ही पढ़ चुके हैं। तो इस नाइट्रिक एसिड ने, इस नाइट्रिक एसिड ने CHO को ऑक्सीडाइज कर दिया कार्बोक्सिलिक एसिड में, बहुत बढ़िया बात है। दूसरा जो कार्बोक्सिलिक एसिड आएगा ना वो 1 डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से आएगा, क्योंकि आपने ये भी पढ़ा है कि 1 डिग्री अल्कोहल का अगर आपने एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ ऑक्सीडेशन करवाया तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? कार्बोक्सिलिक एसिड में। और जो 2 डिग्री अल्कोहल होता है या फिर 3 डिग्री अल्कोहल होता है उसको कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्जन पॉसिबल नहीं हो पाता। That means एक ही COOH अलग से मिला, चार पांच OH में से एक ही OH ग्रुप था जो 1 डिग्री था। यस, बोलना पड़ेगा भाई सबको। ये बात क्लियर हुई क्या आपको? हाँ जी, हाँ जी, फटाफट बोलो जरा।
अरे बोलो जरा फटाफट कहो भाई, समझ आ रही है बात यहां तक? हम्म, क्लियर है, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलो आगे बढ़ो, अब आगे बढ़ेंगे अब नेक्स्ट। अच्छा, आगे लिखता है कि भैया फिर ये सारी चीजें हमें, हमने इस स्ट्रक्चर को जस्टिफाई कर दिया एक तरह से, हमने इसमें सारी चीज जस्टिफाई कर दी कि भाई पहले तो छह कार्बन है, है ना, फिर ये छह कार्बन एक स्ट्रेट लाइन में है, फिर इसमें एक सी एच ओ ग्रुप है, इसमें पांच ओ एच ग्रुप है और पांच में से एक ओ एच ग्रुप वन डिग्री है। सारी हमने जस्टिफाई कर दी डिफरेंट डिफरेंट केमिकल रिएक्शन की हेल्प से। ठीक, अब क्या करेंगे देखना, अब असली कहानी यहां से स्टार्ट होती है। ये क्या लिखता है, the exact spatial arrangement of different OH group was given by Fischer. किसका नाम है? फिशर, है ना, फिशर प्रोजेक्शन होता है इस तरह से, after studying many other properties. अब ये मैनी अदर प्रॉपर्टीज क्या थी, है ना, इन मैनी अदर प्रॉपर्टीज के बारे में कुछ नहीं कहा गया है और ना ही हमें वो पढ़नी होती है। ठीक है, उसने ये बोला कि जो ग्लूकोज होता है ना उसकी स्ट्रक्चर ऐसी होगी, its configuration is correctly represented as one. यह है glucose, this is gluconic acid, है ना, और सैकरिक एसिड जो था वो रहा ये वाला। इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आते हैं? अरे दादा इस टॉपिक के एक्सरसाइज के क्वेश्चन देख ले जाके, कैसे क्वेश्चन आते हैं पता लग जाएगा। एक्सरसाइज तो मतलब ncert तो होगी, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ncert तुमने खरीदी होगी, और ना भी खरीदी है तो आजकल खरीदने की जरूरत ही नहीं है, ऑनलाइन मिल जाती है, चेक कर ले यार भाई, क्यों डिस्टर्ब कर रहा है ऐसे। हम्म, हाँ सुनो जरा, इसका मतलब क्या देखो, इसका मतलब ये दो फिशर प्रोजेक्शन ना एक प्रोजेक्शन होता है, ये आपके सीबीएसई के सिलेबस में नहीं है, जेईई में हम लोग फिशर प्रोजेक्शन को बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं, यहां पर हम लोग उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। देखो ऐसा लिखा होता है ना, ऐसा फिशर प्रोजेक्शन, तो ये जो चीज है ना जहां पे क्रॉस सेक्शन होता है ना वो होता है कार्बन, ये है कार्बन, है ना, ये वाला है कार्बन। ठीक है, तो देखो कितने कार्बन है टोटल, एक दो तीन चार पांच और छह कार्बन है। ठीक, और आप चेक कर रहे हो कि फर्स्ट, यह है फर्स्ट कार्बन, इसको अगर मैं नंबर दे दूं तीन चार पांच और छह, तो जो थर्ड कार्बन है, जो थर्ड कार्बन है उस पे एच और OH का जो अरेंजमेंट है वो बाकी कार्बन से डिफरेंट है, और ये डिफरेंट ही बनाना है आपको। ठीक है, आपको डिफरेंट ही बनाना है, ऐसे नहीं कि आप H को इधर बना के आ जाओ, OH को इधर बना के आ जाओ, नहीं, प्रॉपर्टीज अलग हो जाएंगी। सेकंड कार्बन पे HOH, थर्ड कार्बन पे OHH, फिर HOH, HOH, CH2OH। यस, बात समझ आई मेरी, है ना? हाँ, अब देखो, अब इसने एक चीज और लिखी है कि कई बार यह कहता है ग्लूकोज को आप ऐसा भी लिखा हुआ देखोगे डी प्लस ग्लूकोज, ये आपको बहुत बार लिखा हुआ मिलेगा ऐसा, डी प्लस ग्लूकोज। इसमें सबसे पहले मुझे ये बताओ इस प्लस का मतलब क्या है। हाँ, सबसे पहले मुझे ये बताओ इस प्लस का मतलब क्या है, कौन बताएगा? हम्म, इस प्लस का मीनिंग क्या है, फटाफट बताओ देखें। What is the meaning of D plus? D को छोड़ दो एक बार के लिए, प्लस का मीनिंग क्या है, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं। डी का मतलब क्या है ये बताओ। इस, सॉरी, डी को छोड़ो, प्लस का मतलब क्या है ये बताओ। डेक्स्ट्रो रोटेटरी, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल सही कह रहे हो। हम्म, अनुष्का ने बिल्कुल सही बोला है। प्लस का मतलब है कि ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है ना, प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा देता है, बिल्कुल सही। अबे रेसेमिक नहीं होता, रेसेमिक को प्लस माइनस से दिखाया जाता है। हाँ, it is dextro rotatory in nature. Hmm, बहुत बढ़िया, अच्छा जी, बहुत बढ़िया। अब देखो ये जो कैपिटल डी है ना, इसका मतलब क्या है। देखो हमने एक स्मॉल डी लिखा था और एक कैपिटल डी लिख रहे हैं, दोनों अलग-अलग हैं। इन दोनों का एक दूसरे से सीधा-सीधा कोई रिलेशन नहीं है, कोई रिश्ता नाता नहीं है दोनों में इसमें, है ना। दोनों को अलग-अलग रखियो भाई, मिक्स मत कर देना। कोई बोले ये तो स्मॉल डी कैपिटल डी बात एक ही है, कहीं चिपका दो स्मॉल लिख दो, कहीं कैपिटल लिख दो, नहीं, सारी कहानी चेंज हो जाएगी। इन दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। देखो ये जो एक, एक कॉन्फ़िगरेशन होता है, है ना, एक कॉन्फ़िगरेशन होता है DL configuration, capital D capital L configuration, है ना, डीएल कॉन्फ़िगरेशन। ये हम लोग ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में पढ़ाते हैं कि कैपिटल डी और कैपिटल एल का मतलब क्या है। सुनना जरा, एक मॉलिक्यूल होता है ग्लिसरल्डिहाइड। ये ग्लिसरल्डिहाइड का फॉर्मूला ये आपके सामने लिखा हुआ है, है ना, इट इज ग्लिसरल्डिहाइड। यहां पर है कार्बन। आप चेक करो इसमें जो OH ग्रुप है, OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है। OH ग्रुप कहां दिख रहा है? यस, OH ग्रुप जो है वो राइट हैंड साइड में है। अगर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में OH ग्रुप राइट हैंड साइड में हो ना, तो उसको, इस ग्लिसरल्डिहाइड को बोला गया डी ग्लिसरल्डिहाइड। क्या बोला गया इसको? डी ग्लिसरल्डिहाइड। और जब इसमें OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड में था तो इसको बोला गया एल ग्लिसरल्डिहाइड। ये जो डी और एल का डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी से कोई मतलब नहीं है। ये जो डी और एल है ये डिसाइड होता है according to the position of OH group. किस बेस पे डिसाइड होता है? किस बेस पे डिसाइड होगा? According to the position of this OH group. OH group right hand side में तो D, OH group right left hand side में तो एल। बात समझ आ रही है मेरी? देखो यही सारी चीज इसने लिखी हुई है। डी का मतलब क्या है? All those compound which can be chemically correlated to D isomer of glyceraldehyde are said to have D configuration, है ना। बात समझ आई ना ये चीज? तो अगर मैं ग्लूकोज की बात करूं देखो ये लिखा हुआ है इसने, जो चीज मैं आपसे कह रहा था ना, ये लिखा हुआ कि OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है तो उसको डी बोला गया है। इस डी का मतलब है कि OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है, और इस प्लस का मतलब है कि ये जो कंपाउंड है ये प्लेन पोलराइज लाइट को, प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा देता है। तो हर चीज का मीनिंग है अलग-अलग, है ना। डी का मतलब OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है, प्लस का मतलब ये प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा देता है, ठीक है। ये ग्लूकोज देखो, ग्लूकोज को भी डी बोला गया, प्लस का मतलब तो समझ आ गया बिकॉज इट इज डेक्स्ट्रोरोटेटरी, और जो डी है इसका मतलब OH ग्रुप राइट हैंड साइड में। अब बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो जाएगी, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होगी। आपका क्वेश्चन ये होगा सर इसमें तो बहुत सारे OH ग्रुप हैं, ये देखो ना, इसमें OH ग्रुप राइट है तो इसमें OH ग्रुप लेफ्ट में है, इसमें भी राइट, इसमें भी राइट। कैसे चेक करेंगे हम कौन सा OH ग्रुप देखना होता है? बात समझ रहे हो, कौन सा OH ग्रुप देखना होता है? इसमें तो बहुत सारे OH ग्रुप है। तो ध्यान दो, इस CHO से, इस CHO से जो मैक्सिमम डिस्टेंस वाला OH ग्रुप है ना, वो देखना है। क्या देखना है? जो आपका मेन फंक्शनल ग्रुप है उससे जो मैक्सिमम डिस्टेंस पे ग्रुप है, मैक्सिमम डिस्टेंस वाला जो कायरल कार्बन है उससे अटैच OH ग्रुप देखना है। और ये देखो OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है, दैट्स वाई इस OH की वजह से इसका नाम पड़ा है कैपिटल डी। हाँ बताओ, ये बात समझ आई आपको? हाँ भाई, अरे बोलो जरा, ये क्लियर है ना? यस, कि डी क्यों बोला है, कौन से OH ग्रुप ने डिसाइड किया है डी? जो CHO से मैक्सिमम डिस्टेंस पे OH ग्रुप लगा होगा उसको बोला जाए, उसकी वजह से, हाँ उसकी वजह से इसका कॉन्फ़िगरेशन कैपिटल डी हुआ है। भाई कोई बोलेगा सर इसको क्यों नहीं देखा, बिकॉज ये वाला जो कार्बन है ना वो कायरल कार्बन नहीं है, है ना। इसको क्यों नहीं देखा, इस OH की पोजीशन क्यों नहीं देखी, बिकॉज ये वाला कार्बन कायरल कार्बन नहीं है। कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप देखना होता है, क्योंकि ये कैपिटल डी और कैपिटल एल कायरल कार्बन के लिए ही डिफाइन होता है। ठीक है, यहां तक सबको समझ में आ गया है। अब देखना जरा, अब देखना जरा, अगली वाली चीज सुनना जरा आप। कुछ चीजें ऐसी थी, सुनना भाई, कुछ चीजें ऐसी थी जो ग्लूकोज की जो हमने स्ट्रक्चर बनाई ना, वो स्ट्रक्चर उन प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। अल्फा बीटा भी लगाएंगे दीपांशु, अभी लगाएंगे अल्फा बीटा, थोड़ा सा वेट करो, अल्फा बीटा भी लगाएंगे। कुछ केमिकल रिएक्शंस ऐसी थी जिसको वो जो अभी हमने स्ट्रक्चर बनाई थी ना, लीनियर स्ट्रक्चर ग्लूकोज की, वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। कौन कौन सी थी, ये देखो, ये लिखी हुई, ये लिखता है कि despite having the aldehyde group, glucose does not give Schiff's test and is does not form hydrogen sulphite addition product with NaHCO3।
एल्डिहाइड कीटोन में हमने ये रिएक्शन पढ़ी थी, है ना। एल्डिहाइड कीटोन में हमने रिएक्शन पढ़ी थी कि भाई जो आपका एल्डिहाइड या फिर कीटोन ग्रुप होता है वो सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्ट करके एक एडिशन प्रोडक्ट देता है। तो जब आप कह रहे हो कि इसमें CHO ग्रुप प्रेजेंट है तो फिर वो N A H C O three के, N A H S O three के साथ रिएक्ट करना चाहिए, बट ऐसा नहीं होता, वो रिएक्ट नहीं कर रहा था। क्यों नहीं रिएक्ट कर रहा था, इसको आप उस स्ट्रक्चर की हेल्प से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे। फिर ये तो करना चाहिए था, क्योंकि एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप होता है वो सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्ट करता है। बताओ बात समझ आई। और दूसरा, the penta acetate of glucose does not react with hydroxyl amine indicate the absence of free CHO group. ये कहता है कि जो पेंटा एसिटेट बना था ना पिछले बार, पेंटा एसिटेट जो बना था, पेंटा एसिटेट जो बना था वो किसके साथ रिएक्ट नहीं करता, हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ रिएक्ट नहीं करता। भाई करना चाहिए था, क्योंकि उस पेंटा एसिटेट में तो सीएचओ ग्रुप प्रेजेंट था, पीछे जाके देख लेना भले, पेंटा एसिटेट में सीएचओ ग्रुप प्रेजेंट था तो सीएचओ ग्रुप तो रिएक्ट करना चाहिए था हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ, नहीं करता। इसका मतलब जो सीएचओ ग्रुप है वो फ्री नहीं है, वो फ्री सीएचओ ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, है ना, वो किसी के साथ बॉन्डिंग में है सीएचओ ग्रुप। इसका मतलब ये है, है ना, इसका मतलब ये है कि वो जो सीएचओ ग्रुप है वो फ्री नहीं है, क्योंकि फ्री सीएचओ होता फिर तो वो हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ रिएक्ट कर लेता। और यहां से, यहां से ग्लूकोज की एक और स्ट्रक्चर बनाई गई, और जो अब की बार स्ट्रक्चर थी वो थी cyclic structure. <clears throat> Glucose is found to exist in two different crystalline forms which are named as alpha and beta, है ना। दो साइक्लिक स्ट्रक्चर इसकी बनाई गई, अल्फा और beta. The alpha form of glucose is obtained by, कैसे बना है ये हमें इससे कोई ज्यादा लेना देना मतलब नहीं होता, बट अल्फा और बीटा होता क्या है वो चीज हमें समझनी है। देखो कैसे बनी होगी, ये सुनना जरा, ये वाली चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ, साइक्लिक स्ट्रक्चर सुन लो जरा भाई लोगों, इस साइक्लिक स्ट्रक्चर में बहुत सारे लोगों को डाउट होता है, मैं नहीं चाहता कि आपको कोई डाउट हो। हाँ सुनना जरा, देखो हुआ क्या है इस स्ट्रक्चर में। ये स्ट्रक्चर आपके सामने बनी हुई है जो हम लोगों ने पहले बनाई थी ना, वो वाली। इस कार्बन से ऑक्सीजन लगा है और ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा है तो इस पे पार्शियल नेगेटिव होगा और कार्बन पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। ठीक, ये वाला जो ऑक्सीजन है ना, चेक करो, इस ऑक्सीजन के पास लगे हुए हैं लोन पेयर, है ना। ये वाला ऑक्सीजन क्या करता है, अपना लोन पेयर डोनेट करता है इस कार्बन को। तो अगर ऑक्सीजन इस कार्बन को लोन पेयर डोनेट करेगा तो इस ऑक्सीजन और कार्बन के बीच एक बॉन्ड बनने लगेगा। कौन कौन से कार्बन के बीच? कार्बन नंबर वन और फिफ्थ कार्बन वाले ओएच के बीच। देखना जरा, कार्बन नंबर वन और फिफ्थ कार्बन आपस में जुड़ जाएंगे, यही हो रहा है ना भाई। कार्बन वन और पांचवां कार्बन ये आपस में जुड़ जाएंगे। अरे बोलो, यही हो रहा है? यस। इसने अपना लोन पेयर डोनेट किया इसको, इस ऑक्सीजन और इस कार्बन के बीच बॉन्ड बनेगा, नया बॉन्ड बनेगा तो पुराना बॉन्ड टूटेगा।
ये बॉन्ड टूट गया, इस पे चार्ज आया ओ माइनस, ओ माइनस पे लग जाएगा H plus, है ना। ओ माइनस पे कौन लग जाएगा, ये वाला H plus लग जाएगा। तो यहां पे इस कार्बन से एक तो H group present होगा और दूसरा कौन सा ग्रुप लग जाएगा इस पे, इस पे लग जाएगा OH ग्रुप। तो इस कार्बन से दो ग्रुप प्रेजेंट होंगे, H और OH ग्रुप। बताओ जरा, अरे बोलो, ये वाली चीज आपको क्लियर है क्या, यहां तक समझ आ रही है क्या मेरी बात? अरे thank you दादा Harshvardhan, thank you so much भाई। ये चीज समझ आई ना कि फर्स्ट कार्बन पे दो ग्रुप प्रेजेंट होंगे, एक तो H और दूसरा OH। अब देखो H left hand side में भी हो सकता है, H right hand side में भी हो सकता है, OH ग्रुप राइट हैंड साइड में भी हो सकता है, OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड में भी हो सकता है। तो इसमें भी दो वेरिएशन पॉसिबल है। यस, इसमें भी दो वेरिएशन पॉसिबल है कि फर्स्ट कार्बन पे OH राइट हैंड साइड में है या फिर फर्स्ट कार्बन पे OH लेफ्ट हैंड साइड में है। ठीक, हाँ जी, बात समझ आ रही है, है ना। अगर OH ग्रुप राइट हैंड साइड में है तो इस ग्लूकोज को बोला जाएगा अल्फा ग्लूकोज, और अगर OH लेफ्ट हैंड साइड में है तो इस ग्लूकोज को क्या कहा जाता है, बीटा ग्लूकोज। ये जो अल्फा और बीटा डिसाइड किया गया है ना, सुनना, अल्फा और बीटा जो डिसाइड किया गया है वो किस बेसिस पे किया गया है कि फर्स्ट कार्बन पे OH ग्रुप कौन सी साइड है। फर्स्ट कार्बन पे OH ग्रुप राइट हैंड साइड में तो अल्फा, फर्स्ट कार्बन पे OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड में तो बीटा। ठीक है, ये जो कैपिटल डी डिसाइड किया गया, ये किस बेसिस पे किया गया, कैपिटल डी डिसाइड किया गया था, ये जो पांचवां कार्बन था ना, पांचवें कार्बन पे OH ग्रुप कौन सी साइड में था, राइट हैंड साइड में था तो कैपिटल डी। और प्लस किस बेस पे डिसाइड किया गया, प्लस डिसाइड किया गया कि ये आपका जो प्लेन पोलराइज लाइट है उसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करवा देते हैं। बात समझे मेरी, है ना? अरे बोलो। तो ये दो स्ट्रक्चर बन गई इसकी साइक्लिक स्ट्रक्चर। अब आप में से, आप में से कुछ लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा, कुछ लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई साहब एक चीज बताओ, आप बोल रहे हो कि ऑक्सीजन का लोन पेयर इस कार्बन को मिल रहा है, कि ये वाला ऑक्सीजन इस कार्बन पे अटैक कर रहा है, तो भैया इन्होंने क्या बुराई किया था, जो सेकंड कार्बन वाला था इस ऑक्सीजन के पास भी तो OH ग्रुप है, और जो फोर्थ कार्बन है इसके पास भी OH ग्रुप है, जो थर्ड कार्बन है इसमें भी OH ग्रुप है, यहां पर भी लोन पेयर है, है ना। तो ये लास्ट इतनी दूर वाला OH ग्रुप इस पे जाके अटैक क्यों कर रहा है, सेकंड वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला कर ले, क्या परेशानी है, इन्होंने क्या बिगाड़ा ऐसा इसका, कौन बताएगा ये चीज? हम्म, ये चीज कौन बताएगा, ये वाली बात कौन बता सकता है? जो बता देगा ना, मतलब उसने केमिस्ट्री बहुत बढ़िया पढ़ रखी है, क्योंकि डी है। अरे लड़की क्या बोली है ये, प्राची बोल रही है कि फाइव मेंबर रिंग ज्यादा स्टेबल होती है। मैडम फाइव नहीं होगी मेरे हिसाब से, तुमने लॉजिक बिल्कुल सही पकड़ा है, बट ये फाइव मेंबर नहीं है। लड़की देखो एक बार चेक करो, फाइव नहीं होगी, सिक्स होगी जरा, सिक्स मेंबर रिंग होगी मेरे हिसाब से, फाइव नहीं होगी, देखना एक बार।
हाँ, सिक्स मेंबर्ड रिंग है, बिल्कुल सही, वेदांश, वेदांशी बिल्कुल सही बोल रही है। इट्स हर चॉइस। अबे चॉइस से काम नहीं चलता। हम्म, <laughs> सिक्स मेंबर्ड रिंग है, सिक्स मेंबर्ड रिंग। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होती है, है ना। थ्री मेंबर्ड रिंग स्टेबल नहीं होती, फोर भी नहीं होती, फाइव थोड़ी स्टेबल होती है, बट सबसे ज्यादा स्टेबल होती है सिक्स मेंबर्ड रिंग। तो आप चेक करोगे कि जब ये वाला ऑक्सीजन अटैक करेगा ना तो एक रिंग बन जाएगी। देखो इस कार्बन और इस कार्बन के बीच एक रिंग बन जाएगी, और इस रिंग में कितने कार्बन है चेक करना, ए, कितने एटम है, एक दो तीन चार पांच और छह एटम है। तो छह एटम की एक रिंग बनेगी and six membered ring is very stable, वो सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। ठीक है, अगर आप ये वाला ऑक्सीजन इस पे अटैक करवा दोगे ना तो one two three, three membered ring बनेगी। थ्री मेंबर्ड रिंग में बहुत ज्यादा स्ट्रेन होता है, एंगल स्ट्रेन बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं होती। ये वाला करवाओगे तब भी स्टेबल नहीं होगी, फोर मेंबर्ड रिंग बनेगी। ये वाला करवाओगे तब फाइव, फाइव मेंबर्ड रिंग बनेगी। और ये वाले कार्बन से अगर अटैक करवाओगे तो सिक्स मेंबर्ड रिंग बनेगी, और सिक्स मेंबर्ड रिंग सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। दैट्स वाई फिफ्थ कार्बन वाले ओएच ने अटैक किया। कोई बोलेगा फिर तो सर ये सिक्स्थ वाली करवा दो, भैया अगर ये वाला ओएच अटैक करेगा ना तो सेवन मेंबर्ड रिंग बनेगी, और सेवन मेंबर्ड रिंग सिक्स से कम स्टेबल होती है, तो ज्यादा स्टेबल ही बनेगा हमेशा प्रोडक्ट, ठीक है ना, और ज्यादा स्टेबल यहां से बन रहा है। थम्स अप करके बता दो कि इतनी जो मैंने जोर जोर से कह के जो गला फाड़ फाड़ के आपको चीज समझाई वो आपको समझ आ गई है। एक बार के लिए बता दो, सारे लोग बोल दो, देखें सबको बोलना पड़ेगा। <clears throat> बहुत आराम से, बहुत धीरे धीरे मैंने ये चैप्टर पढ़ाया अभी तक, है ना, बहुत धीरे पढ़ाया क्योंकि ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पार्ट है और बहुत सारे लोग ना इस अल्फा बीटा प्लस माइनस में झूलते रहते हैं। डी क्या होता है, प्लस क्या होता है, अल्फा क्या होता है, उनको समझ ही नहीं आता। मैंने हर एक चीज का मीनिंग समझाया, व्हाट इज अल्फा, अल्फा क्यों बोला है, डी क्यों बोला है, प्लस क्यों बोला है, हर चीज मैंने समझाई है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज समझ आई है। ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अच्छा, अगर आप, अगर आप अल्फा और बीटा को देखोगे ना, अगर आप अल्फा और बीटा को देखोगे तो एक ही पोजीशन पे कॉन्फ़िगरेशन उल्टा है, बाकी सिर्फ सारे कार्बन है ना, सारे कार्बन पे चेक करो, सारे एटम्स की पोजीशन सेम है। सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट कार्बन है, सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट कार्बन है उस पे एटम्स की पोजीशन डिफरेंट है, है ना। तो एक बहुत ही बढ़िया ये चीज लिखी हुई है, एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, एनोमरिक कार्बन, ये देखना जरा, एक टर्म होती है एनोमर, है ना, एक टर्म होती है, क्या बोला जाता है उसको, एनोमर, एनोमरिक कार्बन इसको, जो कार्बन नंबर वन है उसको एनोमरिक कार्बन बोला जाता है। एनोमरिक कार्बन उस कार्बन को बोला जाता है जिस कार्बन पे एटम्स का अरेंजमेंट डिफरेंट होता है। तो यहां पर फर्स्ट कार्बन पे एटम का अरेंजमेंट डिफरेंट था, H और OH का पोजीशन डिफरेंट था, दैट्स वाई इसको बोला जाएगा C1 anomer. क्या बोला जाता है? कई जगह पे ऐसे भी लिखा हुआ मिलेगा आपको, C1 anomer, है ना, मतलब फर्स्ट कार्बन पे एटम्स का अरेंजमेंट डिफरेंट है। और अगर एक ही कार्बन पे एटम का अरेंजमेंट डिफरेंट हो तो उसको बोला जाएगा एनोमर, है ना। तो two cyclic hemiacetal form of glucose differ only in the configuration of hydroxyl group at C1 called anomeric carbon. ठीक है, इनको अल्फा और बीटा को क्या कहा जाएगा? एनोमर्स कहा जाएगा। ठीक है ना, इसको क्या कहा जाएगा? एनोमर्स कहा जाएगा। सर आप डेली पढ़ाओगे? भाई मैं तो पढ़ाता आ रहा हूं, एक महीने से पढ़ा ही रहा हूं डेली। <laughs> एक महीने से पढ़ा रहा हूं, पांचवा चैप्टर पढ़ा रहा हूं, ये पूरी organic chemistry मैंने खत्म करवा दी, तुम अब जागे हो, है भाई, तुम तो अब जागे हो। हम्म, हाँ, अब देखो, अब इसी के बेसिस पे ये वाली जो स्ट्रक्चर है ना, ये वाली जो स्ट्रक्चर है उसको बोला गया पायरेनोज स्ट्रक्चर। क्या बोला गया इसको? पायरेनोज, है ना। ये जो साइक्लिक स्ट्रक्चर थी ना, इसको पायरेनोज बोला गया। पायरेनोज क्यों बोला गया? क्योंकि इसकी सिमिलैरिटी ना पायरेन जैसी होती है। पायरेन भी एक सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है और इस सिक्स मेंबर्ड रिंग में क्या लगा होता है? ऑक्सीजन लगा होता है। ये वाली जो रिंग है इसमें भी सिक्स मेंबर्ड रिंग है और इसमें भी ऑक्सीजन लगा हुआ है, तो इसको पायरेनोज बोला जाता है, है ना। और इनको हेवोर्थ स्ट्रक्चर भी बोला गया ना, ये, ये भाई साहब का नाम है हेवोर्थ, जिन्होंने ये वाली स्ट्रक्चर इसकी बनाई थी, हेवोर्थ स्ट्रक्चर भी इनको कहा जाता है। ठीक है, चलो एक बार देख लो ये स्ट्रक्चर क्या होती है। देखो सिक्स मेंबर रिंग बना दी थी आपने, और हमने कहा था कि कार्बन नंबर वन और फिफ्थ कार्बन के बीच ऑक्सीजन जुड़ेगा, जोड़ दिया। फर्स्ट अगर मैं अल्फा बनाना है तो आप देखो अल्फा में जो एच ग्रुप था वो लेफ्ट हैंड साइड में है, चेक करो जरा एक बार, अल्फा में लेफ्ट एच है और राइट OH है, तो जो लेफ्ट हैंड साइड में आता है ना उसको ऊपर दिखा दो। देखो लेफ्ट हैंड साइड वाले को ऊपर दिखाओ, राइट हैंड साइड वाले को नीचे दिखाओ। तो फर्स्ट पे H O H, second carbon पे भी आप चेक करोगे लेफ्ट हैंड साइड में एच है, राइट हैंड साइड में OH है, तो ऊपर वाला एच नीचे वाला OH। बट जो थर्ड कार्बन है ना, मैंने समझाया था थर्ड कार्बन पे एटम्स का अरेंजमेंट डिफरेंट डिफरेंट होता है, देख लो भले। थर्ड कार्बन पे ना OH लेफ्ट में आ जाता है, तो अगर OH लेफ्ट में आ गया तो अब की बार OH ऊपर जाएगा क्योंकि लेफ्ट वाला ऊपर जाएगा। फोर्थ में OH ग्रुप राइट में है तो नीचे आएगा, है ना H, और फिफ्थ वाले पे CH2OH और H लगा हुआ है, है ना। मतलब लेफ्ट वाले को ऊपर बनाना है, राइट वाले को नीचे बनाना है, बस इतना सा फंडा है। और अगर आप बीटा की बात करोगे तो बीटा में सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आएगा फर्स्ट कार्बन पे, फर्स्ट पे H और OH का जो पोजीशन होगा ना वो उल्टा हो जाएगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ऑलराइट, टाइमिंग क्या होती है? टाइमिंग अपनी होती है सुबह दस बजे, दस बजे क्लास होती है भाई अपनी। बस यही वाली स्ट्रक्चर थी जिसको खत्म करना था आज हमें, और यहां तक हम लोगों ने ग्लूकोज पढ़ लिया है। अगली जो क्लास होगी अपनी, अपनी जो अगली क्लास होगी उसमें हम लोग बात करेंगे फ्रक्टोज की, और फ्रक्टोज के बाद हम लोग पढ़ेंगे किसकी, प्रोटीन्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग प्रोटीन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो मुझे लग रहा है कि आज हमने थोड़ा सा धीरे पढ़ाया ना, थोड़ा धीरे चला अपना प्रोसेस, है ना, थोड़ा सा अपना प्रोसेस धीरे चला है, तो इस वजह से, इस वजह से इसके जो तीन lecture हो सकते हैं, मुझे लग रहा है ऐसा, है ना, इसके तीन lecture हो सकते हैं, तीन lecture में खत्म करना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं है हमें, हमें समझने से मतलब है, दो lecture लगे, तीन lecture लगे, डजेंट मैटर, हमें कई भी बात समझ में आनी चाहिए, ठीक है ना। तो चलो फिर, हाँ सर बोर्ड्स तक सिलेबस खत्म हो जाएगा? अरे पहले ही करवा दूंगा मैं सिलेबस आपका पंद्रह तारीख, पंद्रह अप्रैल के लगभग करवा दूंगा, और फिर एक बढ़िया सा एक प्रैक्टिस कोर्स भी मैं आपको करवाऊंगा आप लोगों के लिए अगले महीने में ना, नेक्स्ट मंथ में एक अच्छा सा प्रैक्टिस कोर्स भी आपके लिए करवा देंगे, चिंता मत करो, सारी चीज हो जाएगी। अच्छा, आपको Unacademy ask a doubt feature का पता ही है ना, है ना, Unacademy ask a doubt feature का यूज करो। एक चीज और मैं क्या चाहता हूँ, एक चीज मैं और क्या चाहता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी Unacademy प्रोफाइल का लिंक दिया है, है ना, तो फटाफट जाके उस लिंक पे क्लिक करो और मुझे फॉलो जरूर करो Unacademy प्लेटफॉर्म पे, ताकि जो भी मैं क्लासेस लेता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वहां पर भी क्लास अटेंड कर पाओ, ठीक है, क्लियर बात। अच्छा एक चीज और, ask a doubt feature Unacademy का खूब यूज करो उसको भाई, खूब यूज करो। दोनों हाथ में लड्डू है आपके, दोनों हाथ में लड्डू है। कैसे? जब भी कोई टॉपिक आता है, है ना, जो भी कोई टॉपिक में डाउट आता है उसकी फोटो क्लिक करके भेज दो आस्क ए डाउट फीचर पे, और अगर आपने दस क्वेश्चन आस्क ए डाउट फीचर को यूज करते हुए भेजे तो आपको पंद्रह दिन का सब्सक्रिप्शन Unacademy बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। हाँ, फुल सिलेबस टेस्ट लेंगे, बिल्कुल फुल सिलेबस टेस्ट होगा Class 11 का, ठीक है। बात क्लियर यहां तक? फिर क्लास खत्म की जाए। हाँ जी, क्लास खत्म की जाए। रेगुलर टाइमिंग होती है दस बजे मेरी क्लास, है ना। और जो पुराने वाले चैप्टर हैं, जो पुराने चैप्टर अगर आप पढ़ना चाहते हो इसी तरह से जैसे मैंने आज पढ़ाया ncert से, तो NCERT line by line revision series, इसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको इसी चैनल पे। उस प्लेलिस्ट में जाके आप सारे वीडियोस देख सकते हो। ये पांचवां चैप्टर है अपना इस सीरीज का, ठीक है। चलो बस आज के लिए इतना ही करेंगे। पीवाईक्यूज का सेशन रखिए, एल्डिहाइड और अमाइन चैप्टर का, ठीक है, रख लेंगे, डन एकदम। चलो फिर आज के लिए इतना ही करते हैं। सारे लोग अपना ख्याल रखें, खुश रहें, मस्त रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और पढ़ाई जरूर करते रहें। वीडियो को लाइक जरूर करते रहें और अपने यार दोस्तों के साथ मेरी सीरीज को शेयर जरूर करते रहें। मिलेंगे कल वाली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।